इलार्मिंग तो नहीं लगता है, सुभाविक है, वहां पाटी की हार हुई है, उनको देखना है, तो जीते हैं, उनको देखना है। बियार में क्या लगता है, जनता का मूड बदल रहा है कुछ। अब इसकी समझ तो आपको ज्यादा होगी, हम तो ज्यादा की मूट की समझ होगी। एक देश में जन्ता का मूट बदलना है इन एलक्षन शुतना और परिनाम को देखते हुए। नहीं ऐसा। अब कंपेर, डिपेंड्स की आप कंपेर किस से कर रहे हैं। अगर आप 2014 के मुकाबले से देख रहे हैं, तो संब्धो है कि थोड़ा जो फान है, तो खम दिखता हो आपको। लेकिन अगर आप 2009 या 2004 के मुकाबले देखेंगे तो उसके मुकाबले आज भी बहुत बहुत पाती है। अगरेंडर मोदी का करिश्मा जो है कुछ धूमील हुआ है या फिर उसी तरह से है अब तक अब यह तो जनता बताएगी अभी पांच महिने में की करिश्मा है या धूमील हुआ है। जो ट्रेंड्स आ रहे हैं जो डिफरेंट एलेक्शन्स हुए हैं जो स्टेट्स के उसके जो ट्रेंड आये हैं उससे क्या लगता है कि करिश्मा बरकरार है या फिर खटम हुआ है। बचल नेता के तौर पर देश में आज भी सब्सें लोग्त्रीय नेता हैं इसमें तो कोई दोमत है नहीं और प्रियता के पैमाने पे कोई साइंटिफिक आधार पर कैसे कह सकते हैं लोग्त्रीता कम हुआ नहीं हुआ अप्रूबल रेटिंग्स इतनी है प्राइब जो बड़े नेता है वो धर्म गुरूओं से मिल रहे हैं जेडियू क्या इस तरह की नीदी अपनाएगी क्योंकि पिछले दिनों जब अरेसेश प्रमोख मुहन भागवताय थे तो वो बिहार के धर्म गुरूओं से मिले थे और दो दिन पहले आधित्यनाथ आये थे योगी आधित्यनाथ वो भी धर्म गुरूओं से मिलकर चले गए देखिए हम लोग एलाइंस में हैं और हम लोग दो पार्टी हैं यह बात यह हम समाद है कि कई मुद्दों बलोग के विचार कारिक्रवब के समानता है इस ले खाने हाई हमलोग दो पार्टी हैं क्याओक और सुल्थ एक करने रहतं है और किसी राजमितिक विचार धारा से जोड़ कर देखना ही मतलब यह ठीक नहीं है राहुल गांदी भी धर्म गुरुवों से मिल रहे हैं